नमस्गा दोस्तों इन्फो सिख्षा चैनल में एक बार दुबारा हम उपस्थित हुए हैं दोस्तों आप हमारे चैनल को लगातार देख रहे हैं लाइप कर रहे हैं और चैनल को सबस्क्राइब कर रहे हैं और वीडियो को सेयर कर रहे हैं इसके लिए आपको बहुत बहुत ध हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे टोपिक को जो छोटे छोटे एक्जाम के लिए बहुत ही महतुपूर टोपिक है इससे एक या दो ट्वेस्च्च छोटे एक्जाम में पूछ लिए जाते हैं और मैयत के सीखने की सिंखला में यह टोपिक जानना आति महतुपूर है तो दोस्तों आज का जो टोपिक हम डिस्के स्रहें जारहे हैं वह क्या है वी बोन होस तो भी मतला वीध्यू उंबında आ सा जैसा की यहाँ पहला है यहाँ पहला ते यह जो ऐसा है उसके पार Capital एक कितना क्मार्ट और भी इस भड़ा को स्कूर करेंदे इसके बांट एक परにちは आफ पर दै सब्सक्राइब डिया सोल रहे हैं ऐसे और प्रस्क वांज़ला को मुश्चर कहते हैं है कि अगद गाता है इसके बाद क्या होगा डिवीजिंस के बाद है पुरा गड़ खिर्ट को तो आज को यह सी वांप करने चेफिक में हम कि पर डिस्कस तो जा रहे हैं चुकि अपने चैनल पे एक लेक्षर हम इसका बना चुके हैं यह जो है सेकंड लेक्षर है कमेंट में भी आया था कि दंड को श्चक होता क्या है इसका स्लोशन कैसे निकाला जाएगा तो आज जो है इसका स्लोशन भी आपको तो दोस्तों इस खिराम को हम इससा साल करने में याद रखिए आए जो है इसका जो है question देखते हैं कि question जो है किस तरीके से आप साल करेंगे आए पहले question को हम देखते हैं कि पहले question का solution क्या होगा स्वाल क्या भोगा मैं चलिए यहां पर देहां गया है देंड गोस्टक को कि पहले हलका स्थे पहले आप बड़ा लीजिए कितने आएगा तीन आएगा और यह आएगा दो आएगा यह कितने आएगा दो आएगा प्लस 132 इंटू 0.4 अब यहां इसको आइट क्या लीजिए कितना बनेगा ये 5 ये 3 दो 5 और ये 2 एक 3 और गुड़े कितना हो जाएगा 0.4 इसको जो है हल क्या लीजिए तो 4 पच्चे 20, 4 पच्चे 20 दो 22, 4 क्या 12 दो 14 और एक अंग पर 10 लगा दीजिए उत्तार अब क्या बन गया answer 142 पहला question जो है यह हल हुआ आइए देखते हैं second question क्या है second question में दिया गया है ये question आपके सामने है हम हल क्याते में सबसे पहले जो है कहों सामने है तोड़ेंगे इसमें एक ही bracket है और एक ही डिवीजिन है साबसे पहले इसी bracket को हल कर लेते हैं आगर इस bracket को हल करें तो यहां पर क्या आएगा 1170 divided by 26 प्लस इसके बाद इसमें से घटा लिजीए पहले देखिए यहां एडिशन और साप्रेक्शन लिखा गया है दोनों इंटर्स चेंज भी हो सकते हैं कि अगर पहले आप माइजस कर रहें तब भी जो है कोई दिक्कत नहीं आएगी प्लस माइजस में आप जो है चेंजिंग कर सकते हैं चलिए यहां पर अभाग करते हैं कि 5 माइजस 3 कितना आएगा 2 और यहां 6 माइजस 2 आठ माइजस 2 कितना आएगा यह बनेगा 6 और यहां 7 माइजस च्या आएगा 3 प्लस दिया है 23 इसको और हल कीजिए तिया है 26 प्लस ब्रैकेट में अब इसको जोड़ लीजिए 305 639 और यह कितना आगया 3 इसको जो है भाग कर लीजिए तो भाग करते के बाद आजाएगा 45 प्लस 395 यह कितना आएगा 55 10 और यह कितना बन जाएगा 9 4 13 14 की 4 और यहां 3 प्लस चार इसका आइसर बन गया 440 तो दोस्तों आपने देखा कि क्रम आई जो है यह आप अपलाई करते रहिए तो आपका जो है सलूसर आसानी से निकल जाएगा चलिए इसके बाद का जो है प्लस देखते हैं जिससे आपका जो है प्लस आपका जो है यह टोपिक क्लियर हो जाएगा अभी रिसेंट में यू पीपी का जो है पेपर है उस पेपर में जो है इससे एक यादो क्वेशिट पूछे जाएंगे इस लिए इस पॉइंट को जो है आप प्लियर कर लीजिए तो आईए तीसा क्वेशिट देखते हैं इसमें लगबर लगबर डंड कोश्टर को छोड़ कर सभी जो है प्राइकेट आच पे इसका जो है आप लेतें अब यह बताईए अगर तेरह में 3 माईजर से बटे 3 किया जाये किटना आएगा 12 बटे 3 हल कर अब पिछले लेक्टर में बताया है इसको आप देख लीजिए अगर हास समान हो तो तेरह में से घटा करके सीधिये जो है बटे में जो है तीन लिख दिया जाएगा इसका अशन आएगा चार इसका मतलब अभी क्वेस्चन क्या बद गया वन प्लस वन डिवाइड़ वाइड़ फाइब भागे फोर माइनस एक भागे चार चार क्यों आएगा तो कि इसका मान जो है हल होने के बाद चार आज़का अब यह जो है फिर कीजिए हल पांच बटे चार माइनस एक बटे चार इसको भी हल कर लीजिए यह कितना आएगा चार उत्तार आगेया अब यह क्या हुआ ओन फ्लस वन डिवाइड़ वाइड़ वाइन भाय यह प्लैकेट तूट गया अब एक मेरे एक कभास दिया जाए लाएक एक .\ जाये तो दो आजाएगा इसका इसन्व क्या गया इसका इसना आगया गूँँ तो दोस्तों आप यहां पर तीन क्वेस्टन जो है हल कर चुके हैं आईए चौथा क्वेस्टन हल कर चुके हैं देखिए यह इसके पाई आप देखिए और देख लिजिए कि कहां आगर दिक्का तो तो आप कमेंट ज़िए जरूर कीजिएगा आईए इसका जो है चौथा क्वेस्टन देखते हैं चौथे क्वेस्टन में क्या दिया गया है इसका सनूर्शन दोसो चालिस भागे दस यहां दो प्लस साथ गुले तीन धन दो 75-4 अब देखिए सबसे पहले आप इसको हग कीजिए अब इसको जो है डंड कोश्टन के अंदर लिया है पहले आप 12 भागे कितना कर लिजिए 12 भागे 6 अश्यों कितना आया दो अब यहां 13 प्लस दो कर दीजिए 13 प्लस दो करेंगे तो आएगा 15 हमने भाग को इसलिए पह अब क्यों है यह आएगा यह आगया कितना गुड़े 15 हो गया अब इसके आगे हल करते हैं 240 भागे 10 ब्राइकेट पर दो दन साथ गुरे तीन धन दो ब्राइकेट के अंतर हल करते हैं 75 माईजस 15 चुपा 60 कितना बदी आएगा यह अब हल कर कीजिए 240 भागे 10 यहां बगाबत करते रहिएगा 2 प्लस 7 गुरे तीन धन अब यह बताई कितना आएगा यह आएगा 75 माईजस 60 एक चीद धिया रखिएगा अगर यहां गुरा नहीं भी दिया है ब्राइकेट का मतला होता है गुरा कोश्र का मतला इसका मतला यह पाचैतर में से 60 गये 15 आया तो 15 का जो है क्या हो जाएगा गुड़ा हो जाएगा अब यहां जो है पिर आगया कितन दो सो चालिस भागे दस ब्राइकेट में दो धन कितना यह बन जाएगा सातियां एक कैस धन पंड़ा दुनी 30 यह कितना बन गया दो सो चालिस भागे दस दो धन एक कैस धन तीस कितना आएगा एक क्यावन है कि क्यावन धन दो कितना जाएगा तीरपन 53 अब ध्यार रखिए यहां यह ब्राइकेट का मतलब है गुरा और यहां दो है यह भाग है पाहले क्या करना आए पाहले डिवीजन करता फिर मर्लिप्रिकेशन करना है डिवीजन कीजिए यह कितना आ जाएगा दो सो चालीस भागे दस कितना आया 24 और 24 इल्टू 53 गुड़ा कर लेजिए 53 इल्टू 24 कितना बन गया चार के बारा और चार पच्चे बीस इन उनी च्छे बीस शे च्छे पिस एक सब्ताइस की साथ हासिल लगा दो पान उनी दस दो बारा इसका अर्सोर आ गया बारा सो ब गुदतर तो दोस्तों इस question को इसी तरीके से आपने concept को apply कीजिए और answer को निकलते नहीं आईए next question इसका देख लेख लेटे है next and last question कैसे इसका है यह हाल होगा अब यहाँ पर क्या है इसका सलूशन अगर हम लिका लें 48 भागे बार गुड़े ब्रैकेट में अब यहाँ देखिए सबसे यहाँ पर क्या है आप पर का पाले जो है ब्रैकेट के अंदर हल कर लीजिए यहाँ का मतलब होता है इंगलिस में और हिंदी में का प्लस क्या होगे यहाँ दो बटे तीन गुड़े तीन बटे चार इसको हल कीजिए तो 48 भागे बार गुड़े कितना आ जाएगा चार इक के चार चार दूनी यार तीन तीन आई दो यह बग यहाँ तीन बटे दो प्लस कितना बन जाएगा दो दूनी चार तीन तीन से कार दीजिए एक बटे दो अब यह कितना आएगा 48 भागे बार गुड़े कितना यह बन जाएगा यह बन जाएगा तीन यह चार चार बटे दो आगया 48 भागे 12 मुड़े कितना हो जाएगा दो 48 में 12 से भाग दीजिए आ गया 4 मुझे 2 4 मुझे 2 कितना आएगा 8 तो दोस्तों इस तरीक्या से आज के लेक्चर में आपने देखा वी बोर्ड मोस का कांसेट क्या है और आएसे प्रस्टों को जो है कैसे हल करते हैं दोस्तों यह आपको जो है यह वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन पे क्लिक करतीजिए जिससे जो भी वीडियो में अप्लोड करें उसकी जानका यह आपको तुर्ण मिल जाए दोस्तों अगले लेक्ष्टर में ऐसे यह अधिक पॉइंट को लेकर हम दुबार उपस्त होंगे अभी दोस्तों हमने जो यह इस्टाइट किया है नंबा सिस्टम नंबा सिस्टम में धीरे-धीरे करके चुकि उसमें फ्रैसर था फ्रैसर को म बिल्डिंग नहीं खड़ी हो सकती है पाले आधार को मजबूर कीजिए और दीजे दीजे यह मेरा रामी से कि आपको जो है मैत सिखा देंगे बेतरी तरीके से चली दोस्तों आज के लिए बस इतना ही